आप वो जो टेबल है, टेबल का हर एक रो अच्छे से एक्सप्लेन करते करते नीचे जा सकते हो in order to get your six marks. दो टाइप होते हैं, एडजेसेंसी मैट्रिक्स और इंसिडेंस मैट्रिक्स। उसकी थियरी आपको एग्जाम में पूछी गई है, तो कम समय में ज्यादा मार्क्स लाने के लिए आपको हफमन कोडिंग बहुत अच्छे से हेल्प कर सकता है। ये देखो हफमन, हफमन पूछा गया है। अगर आपके रिलेशंस अच्छे हो तो ही लोग आपको फंक्शन के लिए बुलाएंगे। तो सिंपल एनालॉजी है, रिलेशन और फंक्शन एक दूसरे को हैंड इन हैंड पूछे जाते हैं। बहुत रेयरली ये चीज दिखाई देती है क्योंकि ये वाली चीज बहुत कम लोगों को पूछी गई है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है। आपको एक बार कॉन्सेप्ट पता चली तो आप इसको बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। कैल्सी का यूसेज आपको लगेगा इस केस में। इसमें भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। अब जो बच्चों को ये पता नहीं है यूनिट, मैं बताऊंगा तो आप और कंफ्यूज हो जाओगे। हाय हेलो नमस्ते दोस्तों, this is rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म Aalsi Engineer पे। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड AIML, इन दोनों ब्रांचेस को एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है जिसका नाम है discrete mathematics. वैसे तो काफी टफ है, लेकिन इस सब्जेक्ट की स्ट्रेटेजी कैसे बनाई जाए और उस स्ट्रेटेजी को पकड़ के फिर हम लोग अच्छे मार्क्स कैसे लेके आ सकते हैं, मैं ये आपको इस वीडियो द्वारा बताने वाला हूं। वीडियो पूरा देखो, आपके दोस्तों में भी शेयर करो यार। उसके साथ साथ देखो, जब एनालिसिस में कोई भी करता हो या फिर स्ट्रेटेजी बताओ तो, तो सारे आपके जो अब तक के आए हुए पेपर्स है वो मेरे साथ रहते हैं, उन पेपर्स को मद्देनजर मेरी स्ट्रेटेजी बनती है। तो it is very important कि आप अच्छे से ध्यान दो, पेन पेपर आपके सामने रखिएगा। शुरू करने जा रहा हूं आपके लिए discrete mathematics के IT वाले ब्रांच की स्ट्रेटेजी। पंद्रह साल से इंजीनियरिंग पढ़ा रहा हूं, हर एक चीज से वाकिफ हूं। क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, सब कुछ। If you really want to learn and excel in your engineering studies, come join me at Aalsi Engineer. चलिए, आप सबको पता है 70 मार्क्स का पेपर होता है, unit number three, unit number four, unit number five, unit number six, यानी कि चार यूनिट्स, टू एंड हाफ आवर्स अपने को मिलते हैं, जहां पे एक यूनिट 37 मिनट्स में हम लोगों को खत्म करना है। अब क्या एक यूनिट 37 मिनट्स में, अ, हम लोगों का खत्म हो सकता है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और तो और सर, discrete mathematics इनिशियली लगता था कि हमें आता है, क्योंकि आपके अगर पहले दो यूनिट्स देखे जाए तो बहुत गुड़ी गुड़ी वाले यूनिट्स थे। पहला यूनिट था set theory एंड लॉजिक और दूसरा यूनिट था इंसेम का जो कि कॉम्बिनेट्रिक्स था। तो अब यूनिट नंबर थ्री से हालत टाइट होना शुरू हो जाता है, इसीलिए हर एक यूनिट के बारे में स्ट्रेटजी जरूर समझ लो। एंड हाँ, आपको पता है आपके ब्रांच के लिए discrete mathematics की बुक लोकल ऑथर भी मिलना बहुत रेयर है, तो आपको सिलेबस बढ़ा देते हुए उन्होंने एक ऐसा यूनिट डाला हुआ है, उस यूनिट के आपको नोट्स कहीं पे नहीं मिलते हैं, बहुत रेयरली आपको मिलते हैं, आपको वो ढूंढ ढूंढ के कहीं कहीं से लाने पड़ते हैं, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं यूनिट नंबर थ्री के साथ। अगर आप देखोगे unit number three is nothing but आपका ग्राफ थियरी। इसमें दो टॉपिक इंक्लूडेड है, आप देख सकते हो ग्राफ थियरी भी है और उसके साथ साथ ट्रीज को भी इन्होंने इंक्लूड किया। वैसे तो ट्री क्या होता है, वो ग्राफ ही होता है, लेकिन graph is something which is closed and tree is something जो कि आपके ग्राफ का ही एक पार्ट है, लेकिन वो हमेशा ओपन होती है। भाई अपनी ट्रीज देखो ओपन होती है ना, जैसे हम लोग ट्री डायग्राम निकालते हैं तो ओपन होती है, वो आपको यहाँ पे बेसिक है जो कि आपको समझ में आना चाहिए। अब ग्राफ एक्चुअल में होता क्या है, एक कॉलोनी होती है, जैसे उस कॉलोनी में कुछ घर रहते हैं और घर से दूसरे घर जाने के लिए रास्ते होते हैं। तो भाई जो घर होते हैं उनको आप वर्टेक्स बोल सकते हो और जो रास्ते होते हैं उनको एजेस बोल सकते हो। तो वर्टेक्स और एजेस की ये गेम है जो आपको समझ में आनी चाहिए when it comes to graph theory. बहुत सारे टाइप्स है ग्राफ के। अब एक सवाल पूछा था आपके IT department के पेपर ने कि वहां पे ऑपरेशन ऑफ ऑन ग्राफ्स बोला था, जो कि इस कोर्स में नहीं है, लेकिन आपको शायद से डेटा स्ट्रक्चर सब्जेक्ट्स रहे एंड एल्गोरिदम वाला सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट में आपको ऑपरेशन में इंसर्शन, डिलीशन वाले, डिलीशन वाले कुछ ऑपरेशंस रहेंगे जो कि आपको वहां पे स्टोर, स्टोरिंग वगैरह वगैरह, जो कि आपको वहां पे अच्छे से एक्सप्लेन करते आना चाहिए। तो इट इज बिट ऑफ आपका, आपका कोई एक और सब्जेक्ट भी है जहां पे आपको यही टॉपिक से उनको बस क्लब करके उन्होंने कुछ सवाल यहाँ पे सेट करे थे, तो एक ही था मोस्टली वो सवाल। नेक्स्ट, इसमें ग्राफ में हमें क्या, जैसे मैंने बोला कि यार कुछ घर रहते हैं, ये देखो मैंने कुछ घर ले लिए है ना, और इन घर के साथ साथ इन हर एक घर के लिए आप अगर देखोगे, ये देखो, ये मैंने हर एक घर के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ किसी तरीके से ये वर्कआउट कर लिया। ये देखो, तो नंबर ऑफ घर और उनको जाने के लिए रास्ते, तो वर्टेक्स और वर्टाइसेस और मुझे यहाँ पे एजेस दिखना शुरू हो गया। एक और चीज मुझे बताओ, ये जब मैं बता रहा हूं तो क्या आपको ऐसे नहीं लगता है, फॉर एग्जांपल अगर ये मेरा घर है तो इस घर से कितने रास्ते निकल रहे हैं? देखो एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, एक उधर जा रहा है, यानी कि तीन रास्ते। इसका मतलब है इस वाले वर्टेक्स की जो डिग्री आएगी उसका आंसर कितना आता है, थ्री आता है। तो डिग्री भी कैसे निकलती है उसका हमें एनालिसिस करना है। बोलोगे हर एक डायग्राम को निकालते बैठेंगे कि तो कितना समय जाएगा, तो बेस्ट ऑप्शन बताता हूं। इसके लिए आपको एक कॉन्सेप्ट लगती है हैंडशेकिंग लेमा की। भाई मैं अगर किसी के साथ हैंडशेक कर रहा हूं, हाथ मिला रहा हूं, तो मैं बोलूंगा घर पे जाके मैंने किसी के साथ हाथ मिलाया, और वो बंदा भी घर पे जाके बोलेगा कि उसने किसी के साथ हाथ मिलाया। हम लोगों ने हाथ एक ही बार मिलाया, लेकिन हम लोगों ने मेंशन कितनी बार करा, दो बार। इसीलिए हर एक एज जो होती है वो दो बार कंसिडर की जाती है वाइल फाइंडिंग इट्स डिग्री। इसको भी और इसको भी कनेक्ट करने की वजह से ये कॉन्सेप्ट हैंडशेकिंग लेमा है में है। और आप देख सकते हो हैंडशेकिंग लेमा पे you can just have a look at this की सर देखो तो सही हमें सम पूछे कि नहीं। तो देखो हैंडशेकिंग लेमा, हैंडशेकिंग लेमा, उसके बाद शायद से ऊपर कहीं पे है क्या, नहीं। तो भाई इस तरीके से कुछ अभी लेटेस्ट पेपर्स में तो पूछे भाई सवाल जितने मुझे दिखाई दे रहे हैं। अब sir ji next is what, next is matrix representation. कोई भी ग्राफ को अगर आपको रिप्रेजेंट करना है तो इन टर्म्स ऑफ मैट्रिक्स दो टाइप होते हैं, एडजेसेंसी मैट्रिक्स और इंसिडेंस मैट्रिक्स, उसकी थियरी आपको एग्जाम में पूछी गई है। तो यहाँ पे कहीं पे छोटा मोटा पार्ट रहेगा जहाँ पे आपको ग्राफ को मतलब मैट्रिक्स का रिप्रेजेंटेशन जो है वो पूछा जा सकता है। देखो कुछ चीजें कंप्यूटर ब्रांच के लिए भी पूछी है, तो बस आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट इज आइसोमॉर्फिज्म। आइसोमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है, आइसोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है? देखो मैं अभी इस अटायर में हूँ, अब मैं कहीं और फैंसी ड्रेस कंपटीशन में कुछ और अलग पहन के जाऊँगा तो मुझे बताओ मेरा बस अटायर अलग है, अंदर से तो मैं मैं ही हूँ ना। तो सिंपल चीज है, दिए गए दो ग्राफ भले दिखने में अलग अलग हो लेकिन क्या वो सिमिलर है, ये बताने का काम करता है आपका आइसोमॉर्फिज्म। तो अगर सिमिलर है तो आइसोमॉर्फिक है, नहीं तो नॉन आइसोमॉर्फिक है। अब आपके number of edges, number of vertices, number of degree की सीक्वेंस, आपका हाईएस्ट वाला लूप का सीक्वेंस, लोएस्ट लूप का सीक्वेंस, ये सब कुछ अगर सेम आए तो आप बोल सकते हो कि दिए गए दो ग्राफ जो है वो आइसोमॉर्फिक है। तो आप देख सकते हो ये एक छोटी सी कॉन्सेप्ट है। उसके साथ साथ नेक्स्ट हमें पूछा जाता है यूलेरियन और Hamiltonian circuit. What does that mean यार? यूलेरियन और हैमिल्टोनियन सर्किट का मतलब ये होता है कि भाई साहब अगर आप सारी की सारी एजेस, आपको कोई ग्राफ दिया है, अगर आप उसकी सारी की सारी एजेस जो है वो एजेस एक ही बार ट्रेवल करके पूरा का पूरा ग्राफ कवर कर सकते हो। देखो छोटे थे तब बोलते थे ना बिना पेन उठाए डायग्राम ड्रॉ करो या फिर वो स्टार निकालो वाली चीज, वो चीज अगर आप कर पा रहे हो, there should not be multiple travelling on that particular edge या फिर नंबर ऑफ एजेस, इसे कहते हैं यूलेरियन पाथ बनता है, उसका यूलेरियन सर्किट बनेगा। अब हैमिल्टोनियन का मतलब है आप किसी एक घर से शुरू करो, एक घर से शुरू करो और हर एक घर को एक ही बार ट्रेवल करके अगर आप वापस अपने घर आ पाए तो उसे हम लोग कहेंगे कि नंबर ऑफ एज, सॉरी आप वर्टाइसेस को वंस ट्रेवल करोगे और फिर भी आपका ग्राफ कंप्लीट कर पा रहे हो तो उसे हम लोग कहते हैं हैमिल्टोनियन पाथ। तो देखो दो कॉन्सेप्ट बताइए। उसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है known to be as shortest path algorithm. मुझे बताइए आपको ये डेक्स्ट्रास वाली कॉन्सेप्ट यूज करके शॉर्टेस्ट पाथ करता है। ये देखो यहाँ पे डेक्स्ट्रास पे आपको सवाल पूछे गए दिखाई देंगे। आप बोलोगे सर ये डेक्स्ट्रास करता क्या है? ये देखो ये यूलेरियन और हैमिल्टनियन भी कवर कर लिया। हाँ, ये डेक्स्ट्रास करता क्या है, डेक्स्ट्रास एल्गोरिथम क्या करता है मैं बताता हूँ भाई। मुझे मेरे पास अगर यहाँ से मुझे यहाँ पे जाना है, राइट, तो मे, मेरा ये स्टार्टिंग पॉइंट और मेरा एंडिंग पॉइंट है, तो मुझे स्टार्टिंग पॉइंट से लेके एंडिंग पॉइंट तक के हर एक एज के लिए कुछ वेट दिया जाएगा, इसका पाँच, इसका सात, इसका टू, इसका थ्री। तो मुझे क्या करना है, मुझे स्टार्ट से लेके एंड तक के पहुँचना है, किसी दोस्त के घर से पहुँच, घर तक पहुँचना है, लेकिन शॉर्टकट मारना है, मेरा पेट्रोल मुझे बचाना है। ये कराने का काम कौन करता है, ये करने का काम आपका डेक्स्ट्रास करता है। और अगर आप देखोगे, आप अगर मेरे नोट्स देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि मैंने टेबुलर फॉर्म में डेक्स्ट्रास को सॉल्व किया। अब यूजुअली समझो आते हैं डेक्स्ट्रास के, अगर आप देखोगे तो छह छह मार्क्स के लिए आते हैं। तो इन दैट केस आप वो जो टेबल है, टेबल का हर एक रो अच्छे से एक्सप्लेन करते करते नीचे जा सकते हो in order to get your six marks. समझ में आ रहा है? अब इसका वेट दिया जाता है हर एक एज का, इसीलिए आप यहाँ पे शॉर्टेस्ट पाथ निकालने के लिए आपको आसानी बन सकती है। नेक्स्ट is planar graph. अब देखो ये जो आप ग्राफ देख रहे हो ये प्लेनर ग्राफ है क्या? हाँ, क्यों प्लेनर है? बिकॉज इस ग्राफ में आपको कहीं पे भी किसी भी तरीके से एक दूसरे पे ओवरलैपिंग एजेस नहीं दिखाई दे रहे। जैसे मुझे अगर यहां से यहां पे ड्रॉ करना है तो ओवरलैप हो जाएगा ना इसके साथ, तो ऐसे नहीं ड्रॉ करना है, इंस्टेड मैं ऐसे ड्रॉ करूंगा, ये देखो, और ऐसे लेके जाऊंगा। तो किसी भी तरीके से एक एज दूसरे ऊपर के, दूसरे एज के ऊपर नहीं आनी चाहिए, इसका ख्याल रखने का काम करता है आपका प्लेनर ग्राफ। और इसकी वजह से कुछ रीजन्स बनते हैं, जैसे अभी एक रीजन बन गया है कि नहीं, ये आर वन, यहाँ पे are to, यहाँ पे आर थ्री, तो ऐसे नंबर ऑफ रीजन्स कितने बन सकते हैं ये बताने का काम जो है वो यूलर का फॉर्मूला करता है। तो basically planar graph, Euler's formula, handshaking lemma के कॉम्बिनेशन में आता है। अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जरूर पूछा जाएगा यार, कुछ ना कुछ तो सवाल रहते हैं जो कि आपको इस हिसाब से पूछे जाएंगे। ये देखो प्लेनर के ऊपर आपको सवाल पूछा है। तो ये आप बाय द वे ये सारे पेपर्स है आपके जिनके, जिनका एनालिसिस मैं आपको यहाँ पे तगड़ा वाला दिखा रहा हूँ कि भाई किस तरीके से वर्कआउट होता है और कैसे हम लोग इसको वर्क कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है कि ग्राफ कलरिंग, उसके बाद है कनेक्टिविटी, और उसके बाद आता है ट्रैवलिंग सेल्समैन का प्रॉब्लम। अब बोलोगे सर ये जो है ये क्या है, क्या ये मैंने लेटेस्ट ऐड किया है भाई अपने कोर्स में। आप अगर देखोगे तो ग्राफ कलरिंग का मतलब क्या होता है, आपके जो, आपके जो वर्टाइसेस है उनको हम लोगों को कलर करना है, and we need to make sure कि जो एडजेसेंट वर्टाइसेस है उनको सेम कलर ना आए, यानी कि नंबर ऑफ कलर्स कितने लगेंगे, इसे कहते हैं क्रोमैटिक नंबर, जो कि ग्राफ कलरिंग के कॉन्सेप्ट में आपको एक्सप्लेन किया गया है। तो अब नंबर ऑफ कलर्स निकालने के लिए कुछ न्यूमेरिकल्स आपको पूछे हैं या फिर कुछ कॉन्सेप्ट बताया। फिर बाइपार्टाइट ग्राफ जो है आपका कंप्लीट बाइपार्टाइट ग्राफ जो होता है वो टू क्रोमैटिक होता है, यानी सिर्फ दो कलर में बनता है। ये जो कॉन्सेप्ट है ये वहां पे बताइए। अब ये कॉन्सेप्ट पता होने के बाद next is what is edge connectivity, what is vertex connectivity, and the most important part is traveling salesman problem. What does that mean? Traveling salesman का मतलब क्या है भाई साहब? ट्रैवलिंग सेल्समैन का मतलब है कि कोई भी सेल्समैन जो है नंबर ऑफ घर अगर उसको दिए तो उसको सारे घर पे जाना है और सारे घर पे एक ही बार विजिट करना है, मतलब कोई घर <coughs> कोई घर छोड़ना नहीं है और मल्टीपल विजिट्स नहीं करने किसी घर पे, और ये करते हुए अपना पेट्रोल भी बचाना है। तो ये जो काम है, ये कर, ये जो प्रॉब्लम है, ये ट्रैवलिंग सेल्समैन का प्रॉब्लम होता है, जो कि कॉन्सेप्चुअली कैसे वर्क होता है ये भी मैंने वहां पे बताया, वहां पे दिखाया हुआ है। तो ये कॉन्सेप्ट है, अच्छे से कर लो, एग्जाम में आते हैं इसके ऊपर के सम्स। तो ये आपको यहां तक के जो है वो ग्राफ वाला पार्ट है, और उसके बाद आती है आपकी ट्री। जैसे मैंने बोला यहाँ पे आपका ग्राफ क्लोज रहता है, ट्रीज आपके ओपन रहती है। ट्रीज के बहुत सारे टाइप्स है, रूट है, इंटरमीडिएट नोड्स है, फिर आपके आउटर नोड्स रहेंगे, बहुत सारी छोटी मोटी कॉन्सेप्ट, फॉरेस्ट, लेवल, वेटेज, बहुत सारी छोटी छोटी कॉन्सेप्ट है जो कि बेसिक्स में मैंने कवर करी है। उसके बाद आता है प्रीफिक्स कोड और साथ में आता है हफमन कोडिंग। मतलब क्या है, जैसे अगर मुझे कोई डेटा भेजना है तो मैं ऐसा डेटा भेजूंगा जो यूनिक होगा। मतलब कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ए नामक डेटा भेजा विद द Notation, binary notation zero zero, और जब मैं बी भेज रहा हूं तो मैं उसके साथ जीरो जीरो और वन लगा रहा हूं। तो मुझे बताओ क्या ये दो जीरो जो पहले आए हुए हैं उनको ए वाली लोकेशन मिल सकती है कि नहीं? तो यहाँ पे कंफ्यूजन होने के चांसेस है। In order to avoid that, prefix में कोई भी पहले वाला एलिमेंट नहीं आना चाहिए, ये बताने का काम यहाँ पे किया जाता है। तो जब मुझे, अगर मुझे बी को भेजना है तो मैं उसको जीरो वन जीरो में भेज-, भेजूंगा, जहां पे मेरा प्रीफिक्स प्रीवियस कोई भी सीक्वेंस जो है वो मेरा कहीं यूज्ड नहीं है। अब मुझे सी भेजना है तो मैं भेजूंगा वन वन जीरो के हिसाब से, जहां पे प्रीवियस सीक्वेंस मेरी कहीं पे डिस्टर्ब नहीं हो रही है। तो this is something I need to do. ये जो कराने का काम करता है प्रीफिक्स कोड पे, ये कराता है हफमन कोडिंग। और हफमन कोडिंग बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत आसान भी है, आपको फुल मार्क्स इसके मिल सकते हैं। कम समय में ज्यादा मार्क्स लाने के लिए आपको हफमन कोडिंग बहुत अच्छे से हेल्प कर सकता है। ये देखो हफमन, हफमन पूछा गया है, ग्राफ कलरिंग के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, ट्रैवलिंग सेल्समैन के बारे में पूछा गया है। तो बहुत सारे जैसे टाइप्स आपके यहाँ पे कवर हो रहे हैं, तो बहुत सारी चीजें यहाँ पे कवर हो रही है। कॉन्सेप्चुअली भी आपको यहाँ पे समझ में आना शुरू हो चुका होगा। Next, Prim's and Kruskal algorithm हमें वर्कआउट करना है। What does this mean? ये जो प्रिम्स या फिर क्रुस्कल का एल्गोरिदम है, ये क्या करता है पता है? ये करता है स्पैनिंग ट्री को फॉर्म। अब ये स्पैनिंग ट्री का मतलब क्या होता है? स्पैनिंग ट्री का मतलब है कि अगर आपकी एक कम्युनिटी है तो इस कम्युनिटी में जितने सारे घर है यानी कि वर्टाइसेस है, वो सारे के सारे वर्टाइसेस पे अपन उनको अकेला फील नहीं होना चाहिए। मतलब कहीं ना कहीं उनकी कनेक्टिविटी रिमेन, अ, मेंटेन करनी है। एट द सेम टाइम हमें कितने कम से कम एजेस में हम लोग उसको कनेक्ट करा सकते हैं ये दिखाना है, उसे कहते हैं स्पैनिंग ट्री। और जब कम से कम में दिखाना है तो उसे कहा जाता है मिनिमम स्पैनिंग ट्री। तो ये जो दिखाता है, ये दो एल्गोरिदम्स, एक प्रिम्स और एल्गोरि-, अ, क्रुस्कल्स है, दोनों इकट्ठा मत करो, बहुत सिमिलरिटी है। प्रिम्स कर लो, उसके बाद गैप कोई और, और टॉपिक कर लो, और उसके बाद क्रुस्कल कर लो, ताकि आपका कंफ्यूजन यहाँ पे ना हो, राइट। तो प्रिम्स और क्रू-, क्रुस्कल जो है वो, अ, हो सकता है कि आपको एग्जाम में पूछा जाए, अभी फिलहाल तो यहाँ पे मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। चलो well and good. Next, fundamental circuit and cut set. What does that mean? Fundamental circuit भाई, फंडामेंटल सर्किट का सिंपल मतलब क्या होता है मेरे भाई? देखो, अगर मेरे पास, आ, कोई मुझे ग्राफ दिया है या फिर मुझे ट्री दिए, तो उस ट्री को मुझे नंबर ऑफ, अ, मिनिमम, मतलब मिनिमम स्पैनिंग ट्री के हिसाब से पहले रिप्रेजेंट करना है। और मिनिमम स्पैनिंग ट्री में ऐसी कौन सा एज है जो मैं काटूंगा तो उसके दो टुकड़े हो जाएंगे, कट हो जाएगा, ये मुझे बताने का काम करता है कट सेट। अरे मतलब ये ऐसा रिलेटिव है अपने फैमिली में जो वीकेस्ट लिंक को पकड़ के उसको इस तरीके से इन्फ्लुएंस करता है कि घर तोड़ने की कोशिश करता है। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज होती है। Next, network flows and minimum, uh, uh, cut, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। देखो नेटवर्क फ्लो में मैक्सिमम फ्लो वाले सम्स बहुत ज्यादा आते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे मैक्सिमम फ्लो का सम आपको पूछा गया है, एक और जगह पे आपको मैक्सिमम फ्लो का सम पूछा गया है, एक और जगह पे आपको मैक्सिमम फ्लो का सम पूछा गया है, तो आपको ये आएगा ही आएगा एग्जाम में। What does this mean भाई साहब? आप देखो आपका पाइप का स्ट्रक्चर होगा, कोई भी मतलब वाटर का पाइपलाइनिंग का स्ट्रक्चर होगा। आप देखो सिंपल चीज, अगर ये मेरा इनपुट है और अगर ये मेरा आउटपुट है, यानी कि अगर ये सोर्स है और ये मेरा सिंक है, तो what I will try कि मैं ऐसे पाइप्स यूज करूं कि मेरा ज्यादा से ज्यादा पानी यहां से कहां तक जाए, सिंक तक के जाए। तो ये कैपेसिटी ज्यादा यूज कर, करके उसको मैक्सिमम कैपेसिटी तक कैसे यूटिलाइज करना है, ये सिखाता है आपको ये कॉन्सेप्ट जिसे हम लोग कहते हैं मैक्सिमम फ्लो निकालो। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इसको लेबलिंग करके भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। बहुत अच्छे से सीखना, बुक्स में भी बहुत अच्छे से दिया है। आपने अगर ऐप पे वीडियो देखा है तो वीडियो में बहुत सही सटीक तरीके से मैंने बताया और कुछ सम्स भी मैंने ऐड करे in order to make sure कि एग्जाम के सम्स और आपके सम्स जो है वो आपको पता चले कि किस तरीके से आंसर्स निकालने, राइट। उसके बाद एक और कॉन्सेप्ट है that is tree traversal. Tree traversal में इन ऑर्डर होता है, प्री ऑर्डर पोस्ट ऑर्डर। मुझे नहीं लगता आपको कुछ एक्स्ट्रा बताने की जरूरत है बिकॉज बीएसटी आप यूज कर चुके हो आपके आई थिंक, um, डेटा स्ट्रक्चर में, जहां पे बाइनरी सर्च ट्री होती है, हर एक रूट को दो नोड्स कम से कम रहने चाहिए। अब ये बाइनरी सर्च ट्री यूज होती है आपका, जैसे सर्चिंग, सॉर्टिंग, ये वाले जो ऑपरेशंस रहते हैं ना, इसके लिए इसको यूज किया जाता है। तो भाई बेसिक ग्राफ और ट्री को मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया और यहाँ पे सारे आपके जो सम्स पूछे जाते हैं वो सारे मैंने यहाँ पे दिखाए। ट्री के बेसिक्स यहाँ पे देखो, कट सेट पे सम पूछा हुआ है देखो, तो जितने सारे कॉन्सेप्ट थे वो सारे कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पे वर्क किए। भाई साहब ये जो ग्राफ ऑपरेशन वाला है ना, जो मैंने बोला आपको कि ये शायद से आपको डेटा स्ट्रक्चर में इसे शायद से पता चल जाएगा। होपफुली आपको ये यूनिट जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आया है। यूनिट नंबर फोर, नाम है रिलेशंस एंड फंक्शन। ये बहुत कंफ्यूजिंग यूनिट है, बच्चों को बहुत सारे डाउट्स आते हैं इसमें कि सर ये करना क्या होता है। तो सबसे पहले तो भाई मुझे बताओ ये रिलेशन और फंक्शन साथ में क्यों लिखा जाता है? भाई साहब अगर आपके रिलेशंस अच्छे हो तो ही लोग आपको फंक्शन के लिए बुलाएंगे। तो सिंपल एनालॉजी है, रिलेशन और फंक्शन एक दूसरे को हैंड इन हैंड पूछे जाते हैं। अब रिलेशन में आपको क्या पता होना चाहिए? देखो यार, एक तो आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट यहाँ पे पता होना चाहिए सबसे पहली चीज। तो कोई भी बाइनरी रिलेशन जो होता है, दो लोगों में जो रिलेशनशिप दिया जाता है, उस रिलेशनशिप के बारे में यहाँ पे आ, हम लोगों को काम करना है। जैसे कि ए बी दिया है, ए टू बी कनेक्शन है, बी टू ए है कि नहीं, बी सी है कि नहीं, ए सी है कि नहीं। तो कोई भी रिलेशन वाला जो आ, है, मतलब कोई भी आप मैट्रिक्स ले लो, फॉर एग्जाम्पल ये देखो मैंने ए नामक मैट्रिक्स ले लिया, A comma B comma C, right, और इसका मैं रिलेशन ऑफ मैट्रिक्स निकाल सकता हूँ। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, ए बी ए सी, बस इतना ही लिख सकता हूँ। तो मैं कुछ भी लिख सकता हूँ भाई, ये डिपेंड किसके ऊपर करता है। और इस रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए डायग्राफ होता है, मैट्रिक्स होता है, ऑर्डर्ड पेयर के हिसाब से आप उसको दिखा सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं टू रिप्रेजेंट दिस। अब बोलोगे रिप्रेजेंटेशन का तो ठीक है सर, आप हमें ये बताइए इसका हमें करना क्या है। इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसकी प्रॉपर्टीज। तीन टाइप की प्रॉपर्टी आपको जो है वो बहुत खेलना पड़ता है। एक होता है रिफ्लेक्सिव, दूसरा होता है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक में भी तीन टाइप आते हैं, खुद symmetric, anti symmetric and asymmetric, और उसके बाद आता है ट्रांजिटिव। और अगर ये सब कुछ सेटिस्फाई हो रहा है तो उसे कहते हैं इक्विवेलेंस रिलेशन, जो कि आपके तीनों लोगों को सेटिस्फाई करने के बाद आपको मिलता है। तो सबसे ज्यादा अगर आपको समय जाएगा तो वो किस चीज में जाएगा, ये तीन चीजों को समझने में। उसमें भी आप रिफ्लेक्सिव इमीडिएटली समझ सकते हो, क्योंकि खुद को रिफ्लेक्ट करना, वन के साथ वन आना चाहिए, जैसे कि ए के साथ ए आना चाहिए, बी के साथ बी आना चाहिए, सी के साथ सी आना चाहिए, इज रिफ्लेक्सिव. लेकिन सिमेट्रिक इज ए से लेके बी है तो उसने भी उतना ही प्यार दिखाना चाहिए बी से लेके ए, इसे हम लोग कहते हैं सिमेट्रिक। और ट्रांजिटिव का मतलब ए अगर बी का दोस्त है तो बी ने सी का दोस्त होना जरूरी है, तो ए सी का दोस्त होगा, ये चीज ट्रांजिटिव में आती है। तो ये सारी चीजें जो है वो हमें ये तीन टॉपिक्स जो है वो बताते हैं, ये तीन प्रॉपर्टीज बताती है। अब ये तीनों प्रॉपर्टीज का सेटिस्फाई हुआ तो इक्विवेलेंस बनता है, लेकिन there is something called as poset. इसके ऊपर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हैं रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव के ऊपर, ये बहुत ध्यान से देखना। नेक्स्ट पॉसेट नाम की एक कॉन्सेप्ट है, सब कुछ कैपिटल में लिखा है, that is partially ordered set. अब बोलोगे पार्शियली ऑर्डर्ड सेट मतलब क्या? पार्शियली ऑर्डर्ड सेट मतलब ऐसा सेट जहां पे आपकी रिलेशन की जो प्रॉपर्टी है उसमें से रिफ्लेक्सिव प्लस वो होना चाहिए एंटी सिमेट्रिक, मतलब देखो, और वो होना चाहिए ट्रांजिटिव। अब इसका मतलब क्या आप खुद मुझे बता दो, यहाँ पे रिफ्लेक्सिव के बाद सिमेट्रिक होना चाहिए यूजुअली अगर आपकी सारी की सारी कंडीशन सेटिस्फाई करनी है तो, लेकिन रिफ्लेक्सिव के साथ एंटी सिमेट्रिक पार्शियली बस दो चीजें सेटिस्फाई कर रहे हैं और सिमेट्रिक को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसीलिए known to be as partial order set. और इसी पार्शियल ऑर्डर सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए जो डायग्राम निकाली जाती है उसे कहते हैं हैश डायग्राम। ये hash diagram is the optimum representation कि आपको किस हिसाब से आपका दिया गया रिलेशन मिनिमम मिनिमम वेज में रिप्रेजेंट करने के लिए आना चाहिए, यानी कि कम इंफॉर्मेशन ज्यादा एक्सट्रैक्शन। इस हिसाब से ये हैश डायग्राम वर्कआउट होती है। और हैश डायग्राम में बहुत बड़े बड़े point, minimal point, maximum point, उसका लोएस्ट वाला कुछ रहता है, अपर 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 बाउंड होता है, बहुत सारी चीजें होती है, अपर बाउंड लोअर बाउंड चीजें होती है। उसके साथ साथ आप देख सकते हो हैश डायग्राम में चेन एंटी चेन की कॉन्सेप्ट है। आ, इस हैश डायग्राम में आप बोल सकते हो लैटिस वाला स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर भी काम किया गया है। तो हैश डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, आपको समझ में आनी चाहिए किस तरीके से ड्रॉ करिए। और इतना सच में मेरे जो ऐप के वीडियोस है उसमें बहुत अच्छे से मैंने बताया कि हैश डायग्राम बनती कैसे, तो वहां से अच्छे से सीख लो। नहीं तो भाई जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं वो तो वैसे भी कहीं भी बुक से चीजें देखने की कोशिश जरूर कर सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्लोजर एंड वॉर्शल्स एल्गोरिदम। ये क्या कहता है वॉर्शल्स एल्गोरिदम? तो भाई सिर्फ ट्रांजिटिव क्लोजर के लिए। अब देखो फॉर एग्जाम्पल मेरे को मुझे आ, कुछ चीजें खरीदनी है सौ रुपए की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे पास अस्सी रुपए, और जस्ट बिकॉज मेरे पास एटी रुपए से मैं वो चीज नहीं खरीद पा रहा हूं, तो भाई साहब जैसे ही ये चीज पता चलती है मेरे दोस्त को कि मुझे सौ रुपए की चीज खरीदनी है लेकिन मेरे पास उतने पैसे नहीं है, वो चुपके से मेरे वॉलेट में बीस रुपए और डाल देता है। इसका मतलब वो मेरी उस चीज को क्लोजर दे देता है। तो ये जो बीस रुपए मेरे पास आते हैं उसे कहते हैं कि मुझे क्लोजर मिल गया। अब हमें तीन टाइप के क्लोजर चाहिए, रिफ्लेक्सिव क्लोजर, ए ए है बी बी है लेकिन सी सी नहीं है तो सी सी डाल दो, एंटी सॉरी सिमेट्रिक के लिए क्लोजर लगता है, और ट्रांजिटिव क्लोजर। तो ये ट्रांजिटिव क्लोजर निकालने के लिए एक एल्गोरिदम यूज किया जाता है जिसे कहा जाता है वॉर्शल्स एल्गोरिदम। होपफुली आपको समझ में आ रहा है जो बता रहा हूं मैं। नेक्स्ट इज Partition and equivalent class नहीं लगता है ये, ज्यादा कुछ नहीं किया तो भी चलेगा, मैं इसको इसको क्रॉस कर देता हूँ। Then there is something called as recurrence relation. ये एक नया टॉपिक इंट्रोड्यूस किया गया है रिकरेंस वाला। इसके कुछ सम्स आप कर सकते हो, जैसे कि n minus two वाले, n minus one वाले थोड़े से कंफ्यूजिंग है, तो इसका भी मैंने बढ़िया सा वीडियो बनाया हुआ है, आप एक बार देख लो, नहीं तो इसके लिए आपको एक बारी पीडीएफ चेक करने की किस तरीके से इसका एक स्टैंडर्ड प्रोटोटाइप है जिसको लेके आप सम को सॉल्व कर सकते हो। That's all about relations. आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो रिगार्डिंग रिलेशन आपको पूछे, जैसे कि ये देखो closure, then there is hash diagram, recurrence relation, properties, basic relation, basic relation, then there are basic properties के ऊपर सवाल है, बेसिक प्रॉपर्टीज के ऊपर सवाल है, sums on function, basic relation के ऊपर सवाल है, रिकरेंस एंड हैश डायग्राम। इतने सारे सवाल आपके यहाँ पे क्लियर हो रहे हैं। अब बचता है कौन? फंक्शन। भाई ऐसे रिलेशन जिनको फंक्शन कब बोला जाता है, फिर वो फंक्शन हो तो कैसे, आ, भाई वन टू मेनी होता है, मेनी टू वन होता है, फिर इन टू होता है, ऑन टू होता है, इंजेक्टिव होता है, सर्जेक्टिव होता है, बाइजेक्टिव होता है, ये सब कुछ जो है वो आपको इस वाले टॉपिक में यहाँ पे फंक्शंस के बेसिक में पता चलता है। तो ये बेसिक्स आपको बहुत अच्छे से दिमाग लगना है कि इनटू क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, छोटी छोटी चीजें होती है जो आपको यहाँ पे समझ में आनी जरूरी है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो ये है कि इसके टाइप्स क्या बनते हैं। भाई टाइप्स ऑफ फंक्शन जैसे मैंने आपको बताया, उसके साथ साथ बहुत सारी इनवर्स फंक्शन क्या होता है, या फिर कंपोजिट फंक्शन क्या होता है, आइडेंटिटी फंक्शन क्या होता है, तो ये सारी कॉन्सेप्ट जो है वो हमें पता होनी चाहिए। अब आप बोलोगे सर इस, इसमें क्या समझाएंगे सर? देखो आपने सुने होंगे कुछ सम, जैसे कि एफ ओ जी निकालो, right, F of F, G of F, या फिर जी जी ऑफ एफ को ऐसे लिखते हैं, या फिर किसी का फंक्शन का इनवर्स निकालो, फिर इनवर्स ऑफ एफ ऐसे कुछ है, फिर F of G of G of H ऐसा भी होता है। तो ये सारी जो क्वांटिटीज निकालनी होती है कंपोजिट फंक्शन वाली, ये सारा काम जो है ये आपके सम्स ऑन फंक्शन में आता है। ये बहुत ध्यान से करना है, ये देखो हर जगह पे पूछा है, हर जगह पे सम्स ऑन फंक्शन पूछा है आपको। बेसिक फंक्शन जो है वो मैंने जो आपको बोले थे type of function, basic function ये जो आपको यहाँ पे यहाँ पे जरूर दिखाई देंगे। Next is pigeon hole principle अब तक आया नहीं है, लेकिन बहुत सिंपल सी चीज है कि भाई आ, सात पीजन है और छह घर है, हर एक पीजन को एक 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 घर मिलेगा, तो एक घर के लिए एक कम पड़ रहा है पीजन के लिए, तो वो पीजन किसी के साथ अकोमोडेट करेगा। तो ये कॉन्सेप्ट को लेके उन्होंने पिजन होल प्रिंसिपल के ऊपर कुछ सम्स दिए हुए हैं, तो ये मैंने यहाँ पे लिए हुए। तो भाई साहब इस तरीके से टॉपिक बहुत वास्ट है, लेकिन रिलेशन एंड फंक्शन आपको बहुत अच्छे मार्क्स देके जा सकता है, प्रोवाइडेड ये बहुत जरूरी है। मतलब ये इतना पैच बहुत अच्छे से कर लो, ये कट किया मैंने, हैश डायग्राम वगैरह वगैरह बहुत अच्छे से कर लो, ये तो बहुत ही अच्छे से करना है आपको। ये वाली जो चीज़ है ना मैंने लिखी हुई है, ये बहुत अच्छे से करना है, तब जाके आपको आपके मार्क्स जो है वो बहुत अच्छे से मिल सकते हैं। होपफुली कॉन्सेप्चुअली समझ में आ रहा है जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
कुर्सी की पेटी बांध लो क्योंकि ऐसा खतरनाक वाला यूनिट आ रहा है जो अब तक किसी भी ब्रांच के लिए नहीं है, सिर्फ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT और AIML के लिए इंट्रोड्यूस किया गया है। ये नया ही यूनिट आया हुआ है जिसका नाम आप देख सकते हो इंट्रोडक्शन टू नंबर थियरी। नाम से और काम से वैसे तो ये बहुत छोटा है और इसके आंसर्स भी बहुत छोटे-छोटे आते हैं, लेकिन यार क्या कॉन्सेप्ट परेशान करती है मैं आपको बता ही नहीं सकता। अब बोलोगे क्या सर कुछ भी बोल रहे हो, मैं आपको बताता हूँ। ये जो, अ, अ, यूजुअली क्या होता है, आप अगर किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी को फॉलो कर रहे हो तो उनकी लोकल ऑथर्स मिल जाती है, लेकिन अगर आप IT ब्रांच या फिर AIML ब्रांच के लिए अगर आप, अ, discrete mathematics की बुक ढूंढो तो आपको शायद ही वो बुक मिलेगी और शायद ही ये चीज आपको आपके, अ, उस बुक में मिलेगी। बहुत रेयरली ये चीज दिखाई देती है क्योंकि ये वाली चीज बहुत कम लोगों को पूछी गई है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है। तो मैं बता रहा हूँ इस यूनिट के लिए आपको किसकी हेल्प लेनी है। इस यूनिट के लिए आपको पहले तो कॉन्सेप्ट बहुत सही से आने चाहिए, इसकी वैल्यूज ऊपर नीचे हो सकती है, इसीलिए कॉन्सेप्ट पे आपको बहुत फोकस करना है। अब है कौन यार ये? ये बेसिकली काम करता है डिविजिबिलिटी के ऊपर, यानी कि आपका कोशेंट होता है, रिमाइंडर होता है, होता है ना, डिवाइजर होता है, तो इन डिविडेंट होता है, ऐसी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ये वर्कआउट करता है और रिमाइंडर के ऊपर बहुत काम करता है, मॉड्यूलो के ऊपर बहुत काम करता है। तो आप देख सकते हो there is divisibility and division वाला एल्गोरिदम। वैसे तो एल्गोरिदम नहीं पूछा है, लेकिन डिविजिबिलिटी क्या होती है ये पहले तो हमें पता होनी चाहिए। Next is greatest common divisor निकालना है हम लोगों को, जिसे जीसीडी आपने नाम तो सुना ही होगा। यूजिंग क्या करना है, यूक्लिडियन एल्गोरिदम यूज करना है। अब इससे आंसर्स आते हैं, लेकिन वो और आसान कब होते हैं, जब हम लोग एक्सटेंडेड यूक्लिडियन एल्गोरिदम यूज करते हैं। ये तीन चीजें जितनी मैंने बकबक करी अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूं। एक्सटेंडेड यूक्लिडियन पूछा हुआ है, है ना, उसके बाद यहाँ पे यूक्लिडियन पूछा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे भी यूक्लिडियन पूछा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे यूक्लिडियन और एक्सटेंडेड यूक्लिडियन पूछा हुआ है। तो ये भाई साहब काफी इंपॉर्टेंट वाला चीज है, इसकी कॉन्सेप्ट समझ लो। सम्स शायद जो पेपर में आए हैं और जो आ, आप देखोगे वो अलग हो सकते हैं, लेकिन आपको एक बार कॉन्सेप्ट पता चली तो आप इसको बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। कैल्सी का यूसेज आपको लगेगा इस केस में। नेक्स्ट इज, तीन चीजें बताने के बाद नेक्स्ट आता है मॉड्यूलो अरिथमेटिक। मॉड्यूलो अरिथमेटिक में थर्टीन मॉड फाइव ऐसे कुछ लिखा हुआ आपको दिखाई देगा। तो ये मॉड्यूलो अरिथमेटिक एंड कॉन्ग्रुएंस जो है ये एज गुड एज सिमिलर चीजें हैं जिसके ऊपर आपको एग्जाम में सवाल पूछे। तो देखो भाई कॉन्ग्रुएंस के ऊपर जो सवाल पूछे वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, congruence, then there is again congruence, modulo arithmetic, ये सेम कॉन्सेप्ट है, आपको सेम कॉन्सेप्ट वर्कआउट करके ही आंसर्स इसके निकालने हैं। आप बोलोगे पर्सनली बोलोगे तो सर ये मॉड्यूलर अरिथमेटिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्या? तो हाँ ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग, लेकिन उसके बाद के सारे लोग बहुत क्लियरली उनकी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। नाम भी बहुत अजीब से, प्राइम फैक्टराइजेशन पूरा कैल्सी पे से निकल सकता है। ये टोशेंट फंक्शन, ये बहुत जरूरी है, टोस्ट जैसे लग रहा है टोशेंट, तो ये यूलर टोशेंट फंक्शन इसे कहा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आया हुआ है। उसके बाद फर्मैट्स लिटिल थ्योरम इसको बोला जाता है, ये भी कॉन्सेप्ट बहुत तगड़ी है। तो टोशेंट फंक्शन हो, फर्मैट्स थ्योरम हो, ये सारे आपको एग्जाम में पूछे हुए, आप देख सकते हो मैं टिक कर रहा हूं। फर्मैट्स पूछा है, टोशेंट पूछा है, आप देख सकते हो। उसके बाद जीसीडी का तो हो गया, फर्मैट्स पूछा है, वापस से फर्मैट्स और यहाँ पे टोशन पूछा हुआ है, और उसके बाद एक प्लेयर आता है चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम। भाई मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको इस यूनिट को अच्छे से करना है तो प्लीज इसके सारे वीडियोस ढंग से देखो जिन लोगों ने ऐप पे कोर्स लिया हुआ है, और जिन लोगों जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं, मैं, मैं हर एक टाइटल आप डालो, आप सर्च कर लो और सर्च करके आप गूगल पे सर्च करके इसका डेटा निकाल सकते हो, क्योंकि रेगुलरली इसका डेटा जल्दी से अवेलेबल नहीं है, बहुत कंफ्यूजिंग है। तो आपको थोड़ा यहाँ पे सर्चिंग वाली चीज थोड़ी सी एक्स्ट्रा करनी पड़ेगी, क्योंकि आप जब खुद भी सम को सॉल्व कर रहे हो तो आंसर जब आता है तो अब श्योरिटी नहीं भाई, वैल्यू अलग अलग आती है, तो आप चाहिए तो गूगल पे आंसर चेक करके देख सकते हो हर एक, हर एक सम के लिए जो आपको पूछा गया है और जो फिलहाल नोट्स में आपको नहीं अवेलेबल दिखाई दे रहा है। Is that clear to you? With this Chinese remainder theorem नाम की जो कॉन्सेप्ट है, this is one of my favourite concept. बहुत लिमिटेड सम्स आते हैं और बहुत प्यारे सम्स है, मस्त मार्क देके जाता है। आप देख सकते हो पहले शुरू के पेपर में नहीं था, लेकिन उसके बाद चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम ने हर, हर जगह पे कहीं ना कहीं उसका, अ, यहाँ पे एलिमेंट जो है वो लिया हुआ है। एक और चीज आप मुझे ये पूछ सकते हो, सर क्या सर मस्त congruence Euclidean Chinese, congruence Euclidean Chinese, ऐसे आपको कभी नहीं दिखाई देगा। ये सारा पैटर्न मिक्स मैच करके आता है, तो आप ये गारंटी नहीं ले सकते हो कि सर इसमें कोई तीन टॉपिक बताओ जो कि एग्जाम में आएँगे। भाई आएँगे, लेकिन इमीडिएट वही तीन होंगे जो कि आपको फुल मार्क्स देंगे, ऐसे नहीं हो सकता है, इधर उधर मिक्स होके आएँगे। लेकिन आपको इसका और एक और दूसरा सॉल्व करना है तो you need to be very sure कि आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से, कोई चीज ऊपर ऊपर देखो इसमें से सर बताओ ना सर कौन सी चीज मैं ऊपर ऊपर से देखूँ, तो ये देखो ये डिवीजन एल्गोरिथम वाली चीज ऊपर ऊपर से देख सकते हो, बाकी तो वैसे भी कॉन्सेप्चुअली इजी है, तो आपको फटाफट समझ में भी आ जाएगा और अच्छे मार्क्स भी इसके मिल सकते हैं। आपके सम्स अलग-अलग हो सकते हैं, तो सम सॉल्विंग की प्रैक्टिस जरूर करना when it comes to this particular unit. I am sure ये यूनिट का लॉजिक आपको समझ में आया है। यूनिट नंबर सिक्स, अब यूनिट नंबर सिक्स का अगर आप नाम देखोगे तो that is algebraic structure and coding theory. इसमें भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। अब जो बच्चों को ये पता नहीं है यूनिट, मैं बताऊँगा तो आप और कंफ्यूज हो जाओगे, बट फिर भी मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देता हूँ। ये देख लो भाई, प्रॉपर्टीज ऑफ, पहले तो बाइनरी रिलेशन क्या होता है, आप कोई भी एक सेट ले लो, उस सेट के साथ कोई एक कॉम्बिनेशन ले लो, यानी कि कोई भी एक ऑपरेशन ले लो। अब यहाँ पे स्टार दिखाया है, दैट डज नॉट मीन की मल्टीप्लिकेशन। ये स्टार जो है किन्हीं दो लोगों पे हो रहा है ऑपरेशन, जैसे ए और बी है तो A star B, star is what, आपका कोई भी ऑपरेशन जिसको रिप्रेजेंट कर रहा है। वैसे कौन कौन हो सकते हैं भाई, प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है, डिवीजन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है, कुछ भी ऑपरेशन जो कि स्टार के तौर पे दिखाया जाता है। अब ये जो स्टार वाला जो ऑपरेशन हो रहा है वो बाइनरी ऑपरेशन के कुछ प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि A star B is equal to B star A आ रहा है क्या, A star B bracket star C is equal to A star B star C आ रहा है क्या, यानी कि कुछ क्लोजर हो रहा है क्या, तो क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है क्या, ये एक प्रॉपर्टी है। Next is associative property, next is identity property, Next is inverse property and next is commutative property. अब आप बोलोगे सर इतनी सारी प्रॉपर्टी, हाँ यार सबसे बड़ा प्लेयर है इसके न्यूमेरिकल्स। अगर आप देखोगे इसका एक पेपर बहुत ही टफ आया था, मतलब I can simply say that June 23, sorry Jan 23 was the most difficult paper ever, IT का निकला था। इस पेपर के लिए जब आप देखोगे ना तो आपको कुछ चीजें समझ में आएगी कि यार इतना सब बड़ा बड़ा दिया हुआ है, कंफ्यूज किया बच्चों को। तो यहाँ पे देखो क्लोजर, एसोसिएटिव, आइडेंटिटी, इनवर्स और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के ऊपर आपको बहुत सारे सम्स आएँगे। अब बोलोगे सर डायरेक्ट सम्स आते हैं क्या? नहीं, इसका एक और तरीका भी है। जैसे कि अगर क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है तो उसे कहा जाता है अल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, उस, उस रिलेशन को। नेक्स्ट, क्लोजर के साथ साथ अगर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है तो closure plus associative property satisfy होने की वजह से there is a name called as semi group. Next, closure associative plus identity property अगर सेटिस्फाई हो रही है, तीन हो रही है, तो उसे कहा जाता है मोनोइड्स। तो सवाल पूछा जाता है show that the relation is monoid. तो मोनोइड मतलब क्या? This plus this plus this proof करना पड़ता है। नेक्स्ट, आइडेंटिटी के साथ साथ इनवर्स भी अगर आ गया तो उसे कहते हैं it is a group, and इसके साथ साथ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी अगर आ गई तो उसे कहते हैं अबेलियन ग्रुप। क्या कहते हैं? Abelian group is the highest one. अब closure, associative, identity, inverse, commutative, नाम वापस वापस बता रहा हूं, algebraic structure, semi group, monoids, group and abelian group, इनके ऊपर आपको आएँगे भाई साहब न्यूमेरिकल्स, बहुत तगड़े वाले न्यूमेरिकल्स आएँगे। मैंने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स इसके लिए हुए। अब इशू क्या है, इसके साथ साथ कुछ और भी न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं। अब देखो जितना मैंने लिया है वो तो आपको कंपलसरी करना ही करना है, लेकिन अगर कुछ एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल्स आए तो आपको उसको सर्च करना पड़ेगा कहीं किसी तरीके से। जिनके पास बुक्स है, बुक्स में आपको अगर मिल रहे तो देख लो, नहीं तो इट इज इंपॉर्टेंट कि आपको कॉन्सेप्ट पता चले। हर एक सम को उसकी एक कॉन्सेप्ट है जिनको आपको मद्देनजर चीजों को वर्कआउट करना पड़ता है। जैसे करोगे आपको अपने मार्क्स आना शुरू हो जाएँगे। It is all about the concept, आप सीख लो, सम जो है वो वहाँ पे अलग-अलग आ सकते हैं, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, राइट। अब having said this, there is a concept called as rings. Rings क्या होते हैं यार? अब रिंग्स में देखो कहानी में ट्विस्ट आएगा। कोई भी एक हाथ फंक्शन के साथ साथ रिंग्स में आपको दो ऑपरेटर्स दिखाई देंगे, बाइनरी ऑपरेशंस। एक होता है स्टार, दूसरे को मैंने ऐसे एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन किया हुआ है। अब इसका एक कंडीशन है तभी वो रिंग होगा। ये कम से कम अबेलियन ग्रुप चाहिए और ये कम से कम सेमी ग्रुप चाहिए। यहाँ पे देख सकते हो अबेलियन ग्रुप मतलब सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला एक, मतलब कि ये एकदम सीनियरिटी वाला, ये अमिताभ बच्चन, मतलब ऐसी मूवी जिसके दो हीरो है, एक अमिताभ बच्चन है, एक लेट्स से शाहिद कपूर है। तो यहाँ पे शाहिद कपूर मतलब कहाँ तक आना चाहिए भैया?
Closure plus associative property satisfy करके ये बैठना चाहिए सेमी ग्रुप के कैटेगरी में, और सारी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करके ये बैठना चाहिए अबेलियन ग्रुप के कैटेगरी में। Are you guys getting my point? देखो इतना जितना लोगों को समझ में आ रहा है इस कॉन्सेप्ट को अगर आप सेटिस्फाई कर पाओ दोनों ऑपरेशंस को इस हिसाब से, तो बोल सकते हो कोई इट इज व्हाट रिंग। और रिंग के ऊपर तो डिफाइन रिंग करके आपको सवाल भी पूछे जाते हैं। देखो डिफाइन रिंग, ये सारा न्यूमेरिकल वाला बेस है। मैं वापस से आपको बता रहा हूं कि न्यूमेरिकल्स के ऊपर बेस्ड है सारी चीजें। रिंग भी सिखा दिया, न्यूमेरिकल प्रॉपर्टीज, फील्ड क्या होता है, न्यूमेरिकल क्या होता है। सो मोस्टली बड़ा सारा पार्ट जो है मैंने यहाँ पे बताने की कोशिश करी आपको। अब ये खत्म होने के बाद नेक्स्ट आता है एडिशन मॉड्यूलो, मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो। बहुत सिंपल सी चीज है, अगर मैं थ्री को फोर से डिवाइड करूं तो मेरा रिमाइंडर कितना आ रहा है, थ्री। सेवन को भी फोर से डिवाइड करूं तो भी रिमाइंडर कितना आ रहा है, थ्री। सिक्स को फोर से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, टू। तो ये रिमाइंडर वाली गेम खेलता है, इसीलिए मॉड्यूलो वाली गेम खेलता है। तो यहाँ पे दो टाइप आते हैं, addition and multiplication modulo. Concept समझ लो, इसके ऊपर सम्स भी बहुत बारी आते हैं। अगर देखोगे तो यहाँ पे एडिशन मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो के ऊपर आपको एक सम जो है वो दिखाई देता है, एग्जाम में पूछा हुआ। Having said this, next part आपने नहीं करा तो भी चलेगा। अभी तक के लेटेस्ट पैटर्न में मुझे ये, इसके ऊपर सवाल नहीं दिखे। Theoretical, what do you mean by subgroup, coset, homomorphism, हालांकि इंपॉर्टेंट है बट आया नहीं है, तो मुझे लगता है आप यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक ले सकते हो, इसको थोड़ा सा ऊपर ऊपर से देख सकते हो। नेक्स्ट इज कोडिंग थियरी। भाई ये कोडिंग थियरी एक अलग से पूरा का पूरा टॉपिक ही दिया हुआ है, एंड वो कब से सुधरे पता है, जैन 23 छोड़ दो, ये देखो जून 23 से ये लोग सुधर चुके हैं। जून 23 में आप देख लो अच्छे से कोडिंग थियरी पे कंपलसरी एक सवाल उन्होंने देना चाहिए था, उन्होंने इज्जत से वहां पे एक एक सवाल पूछा। अब कोडिंग थियरी होता क्या है, आपका कोई भी डेटा जब आप एक जगह से दूसरे जगह पे भेजते हो बाइनरी फॉर्मेट में, तो यू मेक श्योर कि वो एनक्रिप्टेड हो, किसी और के पास वो डेटा ना लग जाए, उसे पता ना चले। तो ये जो एनक्रिप्टेड डेटा होता है ये सिर्फ डेटा नहीं जाता है, डेटा के साथ आपको कुछ रिडंडेंट बीट्स भेजने पड़ते हैं जिसे पैरिटी कहा जाता है। इवन पैरिटी कह लो और पैरिटी कह लो, या फिर आपका चार बिट का डेटा होगा उसके लिए आप एक्स्ट्रा तीन बिट्स भेज रहे हो, टोटल सात बिट का डेटा आगे भेज रहे हो, ऐसे कह लो। अब इसके लिए आपको पैरिटी चेक मैट्रिक्स दिया जाता है, उस पैरिटी चेक मैट्रिक्स को यूज करके आपको वो कोड वर्ड्स रेडी करने के, और वो जो कोड वर्ड्स रेडी हो जाएंगे ना मेरे भाई, उन कोड वर्ड्स को रेडी करने के बाद कहीं पे एरर डिटेक्ट हो रहा है तो कितना हो रहा है, क्या हो रहा है, ये सारी चीजें जो है वो बताई गई है इस कोडिंग थ्योरी के टॉपिक में। एंड मुझे पर्सनली लगता है इस पूरे झमेले में अगर कोई अच्छा इंसान मार्क्स दे सकता है तो वो दे सकता है कोडिंग थ्योरी। तो आप चाहिए तो ये सारी चीजें इससे कनेक्टेड नहीं है, आप अलग से कोडिंग थ्योरी भी कर सकते हो ताकि एटलीस्ट उसके ऊपर समझ आए तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाए। और साथ ही साथ ये इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर कॉन्सेप्ट भी पूछे, यानी कि प्रॉपर्टीज के ऊपर एक्सप्लेनेशन दो वाली चीज भी आपको पूछी है तो ये भी आपको आनी चाहिए। यहाँ पे आपकी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना जरूरी है, न्यूमेरिकल्स अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, जितने मैंने लिए हुए उनके साथ साथ अगर आपके पास कोई और मटेरियल हो तो आप कुछ एक्स्ट्रा सम्स भी प्लीज देख लेना। और जिन्होंने अब तक कोर्स नहीं लिया उनके पास तो भाई बुक्स में आपको इसके न्यूमेरिकल्स के ऊपर ज्यादा फोकस करना है, उसके लिए आपको ये प्रॉपर्टी बहुत अच्छे से समझ के लेनी है, इसके, इसका, इसके बारे में आप जरूर ख्याल रखना।
I am sure आपको ये यूनिट सिक्स का स्ट्रेटेजी भी अच्छे से समझ में आया है। I am sure आपको unit three, unit four, unit five, unit six पल्ले पड़ा होगा। थोड़ा सा वास्ट है, थोड़ा डिफिकल्ट भी है और कुछ गूगल की हेल्प लेके आप इसको अच्छे से आगे लेके जा सकते हो। आप सबको ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए और आपको ये स्ट्रेटेजी कैसी लगी मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए thank you, thank you so much.